Hello बच्चों, कैसे हो आप सब। सो I hope आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में जैसा कि आपको क्लियर है, आज हम area and perimeter के ऊपर बात करेंगे। तो पिछली वीडियो एक बार मैंने आप लोगों को बता दिया है कि area क्या होता है और perimeter क्या होता है। तो आज हम इसके फॉर्मूलाज पर बात करेंगे और इनके जो क्वेश्चंस आते हैं उनको आपको कैसे सॉल्व करना है उसके ऊपर बात करेंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही बेसिक वीडियो है, आप लोग ध्यान से देखिएगा ज़रूर, आपको सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली समझ आएंगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, दो फिगर्स हमारे पास जो मेन होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं। एक होता है square और एक होता है rectangle. ठीक है, तो अब देखिए आपको कैसे पहचानना है कि square और rectangle में क्या फ़र्क है। तो square जो होगा, देखिए square में क्या होगा, square के अंदर सारी जो साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं। जैसे ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इनको साइड्स बोला जाता है, जो ये साइडों में जिनसे एक फिगर बनती है। तो ये सारी की सारी साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। ठीक है, तो square में क्या होता है, इक्वल साइड्स होती हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसी से आपको एक फिगर पहचाननी है। ठीक है, और जो rectangle होता है, rectangle में क्या होता है, rectangle में अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं। मतलब ये, ये और ये और ये अपोजिट साइड है, तो इसको बोला जाता है rectangle. तो rectangle में कौन सी साइड्स इक्वल होंगी, अपोजिट साइड। ठीक है, तो आपको इतनी चीज़ ध्यान रखनी है। अब देखिए आपको कैसे पता लगाना है कि अगर एक क्वेश्चन है उसमें square की बात हो रही है या rectangle की बात हो रही है। जैसे मान लीजिए हमारे पास ये फिगर आ जाती है, जैसे ये है एक square और ये है एक rectangle. तो आपको कैसे पता लगाना है कि square है या rectangle है, तो आपको क्वेश्चन के अंदर अगर square है तो वहाँ पर ओनली वन साइड दी होगी, ओनली वन साइड, मतलब कि वहाँ पर जैसे बोला होगा a square table which side has 5 metre, तो आपको सिर्फ एक साइड जब दी हो तो एक साइड square में होगी, क्योंकि square की सारी साइड इक्वल होती हैं। अगर ये साइड 5 है तो ये भी साइड 5 होगी, ये भी साइड 5 होगी और ये भी साइड 5 होगी। तो जब भी एक साइड दी हो तो ओनली वन साइड हो तो वो किसकी बात हो रही है, square की बात हो रही है। और rectangle के अंदर हमेशा आपको दो साइड्स दी होंगी, जैसे कि एक चीज़ होती है लेंथ, लेंथ होती है जो ये लंबी वाली होती है, इसको बोला जाता है लेंथ, और एक होती है ब्रेथ जो ये चौड़ी वाली होती है, तो इसको ब्रेथ बोला जाता है। <clears throat> ये वाली साइड जो है ये rectangle होता है और ये जो है ये square होता है। तो आपको इतनी चीज़ समझ आ गई होगी। अब यहाँ पर आपको दो साइड दी होंगी, जैसे square के अंदर आपको कैसे क्वेश्चन में दिया होगा, साइड इक्वल्स टू 5 मीटर, तो एक ही चीज़ दी है तो मतलब वो square की बात हो रही है। लेकिन अगर आपको दिया है लेंथ इक्वल्स टू 10 और ब्रेथ इक्वल्स टू 5, तो ये जो है rectangle की बात हो रही है। आपको इस ट्रिक से समझना है कि ये rectangle है और ये square है। ठीक है, तो I hope ये भी चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट हम चलते हैं फॉर्मूलाज पर। तो फॉर्मूलाज की अगर हम बात करें तो कौन से होते हैं और आपको कैसे देखने हैं कि किसका फॉर्मूला है और क्या है। तो देखिए अगर square की बात की जाए और rectangle की बात की जाए तो area और पैरामीटर दोनों होंगे। आपको कैसे पहचाना है कि area है और कैसे पहचानना है पैरामीटर है। जब भी फेंस वर्ड आ जाए, जब भी फेंस वर्ड आ जाएगा तो फेंस वर्ड का मतलब होता है कि चारों तरफ, और एक किसी चीज़ किसी भी फिगर के चारों तरफ की बात का मतलब होता है उसका पैरामीटर। ओके, उसका मतलब होता है कि आपको उस फिगर का क्या निकालना है, perimeter निकालना है। अब हम फॉर्मूले की बात करते हैं तो फॉर्मूले कैसे होते हैं। देखिए अगर square की बात की जाए तो square का area क्या होगा, साइड इंटू साइड, मतलब जो साइड दी हुई है आपको उसी को आपको उसी से मल्टीप्लाई कर देना है तो वो area आ जाएगा। ठीक है, और अगर बात की जाए पैरामीटर की तो square का पैरामीटर होता है 4 इंटू साइड, तो 4 मतलब जो साइड होगी उसको आपको 4 से मल्टीप्लाई कर देना है तो वो square का पैरामीटर आ जाएगा। ऐसे ही जो rectangle है, ये rectangle है और ये square है, तो rectangle का जो area है उसका फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। <clears throat> Okay, और अगर पैरामीटर की बात की जाए तो पैरामीटर होता है 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ, तो ये जो है ये पैरामीटर होता है। ओके, तो ये तो रही फॉर्मूला की बात कि फॉर्मूले area और पैरामीटर क्या होता है, rectangle का क्या होता है, square का क्या होता है, और आपको कैसे पता लगाना है कि उस क्वेश्चन में आपको पैरामीटर निकालना है या area निकालना है। अगर किसी भी क्वेश्चन में फेंस वर्ड आ जाता है या फिर अराउंड वर्ड आ जाता है तो उनका मतलब होता है कि चारों तरफ, और चारों तरफ में हमेशा पैरामीटर निकलता है, चाहे वो area हो चाहे वो square हो। तो आपको ये वर्ड ध्यान रखना है फेंस, और एक आपको अराउंड वर्ड ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसमें हमेशा हम क्या निकालेंगे, इसमें हम पैरामीटर निकालेंगे। और फॉर्मूलाज की अगर बात की जाए, जो square का area है वो होता है साइड इंटू साइड, और पैरामीटर की बात की जाए तो 4 इंटू साइड, और rectangle का area होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, और पैरामीटर होता है 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ। तो I hope इतनी चीज़ आप लोगों को समझ आ गई है। अब चलते हैं हम क्वेश्चंस पर। तो क्वेश्चंस कैसे होते हैं, अगर एक क्वेश्चन मान लीजिए आता है आपके पास, <coughs> जैसे साइड आपको दी हुई है 8, मैं दोनों टाइप के क्वेश्चन आपको एक साथ बता देती हूँ। तो आपको यहाँ पर साइड 8 दी हुई है, अब यहाँ पर हमें और एक और चीज़ नहीं दी, तो मतलब एक ही चीज़ दी है। तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है, यहाँ पर square की बात हो रही है। ठीक है, यहाँ पर square की बात हो रही है। अब square में हमें area भी निकाल के देख सकते हैं और पैरामीटर भी निकाल के देख सकते हैं। तो दोनों चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता दूंगी कैसे निकालनी है। अगर area, एक तरफ area निकाल के बता देती हूँ और एक तरफ पैरामीटर निकाल के बता देती हूँ। तो देखिए area और पैरामीटर का क्या फॉर्मूला होगा। अगर साइड 8 दी हुई है, area होता है square का साइड इंटू साइड, तो साइड कितनी दी हुई है 8, तो 8 यहाँ पर पुट कर देंगे तो 8 इंटू 8, तो area कितना आ गया हमारा area आ गया 64, क्योंकि 8 8 ज़ा 64 होता है। तो साइड का area कैसे निकलेगा, साइड इंटू साइड। और अगर पैरामीटर की बात की जाए तो पैरामीटर का फॉर्मूला होता है 4 इंटू साइड। तो साइड हमें 8 दी हुई है तो 4 इंटू 8, तो 8 4 ज़ा इज़ 32। तो हमारा पैरामीटर जो है वो आ गया 32। तो ये हो गई square की बात। इस तरीके से निकलेगा area, ये area है और ये हमारा पैरामीटर है। तो I hope आपको समझ आ गया कि क्वेश्चंस कैसे निकालने हैं <clears throat> और साइड और area अगर दिया है तो उसको कैसे करना है। अब यहाँ पर तो साइड आपको दी हुई थी, अब एक क्वेश्चन जो है अलग टाइप से आ जाता है, वहाँ पर आपको बोल देंगे, अभी square की ही बात हो रही है, वहाँ पर आपको बोल देंगे कि आपको जैसे एक क्वेश्चन में आपको area गिवन हो सकता है और एक क्वेश्चन में आपको पैरामीटर गिवन हो सकता है, तो आपको कैसे निकालना है। जैसे मान लीजिए area आपको दिया है 81, तो आपसे पूछ लेंगे कि साइड निकालो। एक में आपको पैरामीटर दिया है मान लीजिए 80, यहाँ पर आपको बोल देंगे साइड निकालो। तो आपको इस टाइप का क्वेश्चन कैसे करना है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्रॉपरली फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला क्या होगा area निकालने का, साइड इंटू साइड। तो area जो है वो 81 है, तो ये 81 जो है वो यहाँ आ जाएगा area के नीचे, 81 equals to side into side, कुछ नहीं दिया तो ये बन जाएगा साइड का square, मतलब एस की square. दो बार साइड है तो साइड को साइड से मल्टीप्लाई किया, एस square. तो जो ये square है ये इधर आके रूट बन जाएगा, root 81, root 81 equals to S. Okay, अब ये 81 जो है ये किसका square है, 81 जो है वो 9 का square है, तो हमारी साइड यहाँ पर 9 आ जाएगी। ओके, तो इस चीज़ को आपको ध्यान से समझना है। पैरामीटर ईजी है, perimeter equals to 4 into side है, तो ये जो 80 है ये पैरामीटर है, तो पैरामीटर के नीचे पैरामीटर लिखेंगे that is 80, और यहाँ पर 4 को एस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा 4s। अब ये 4 जो है ये इधर आके अपॉन में आ जाएगा, 80 अपॉन 4। तो 4 से जब 80 को कट करेंगे तो ये आ जाएगा 20। तो साइड हमारी कितनी आ गई, that is 20। Okay, तो इतनी चीज़ I hope clear हो गई होगी। <clears throat> ये जो ए इंटू ए वाला कॉन्सेप्ट था ये मैं एक बार और दोबारा बता देती हूँ। देखिए ध्यान से सब फटाफट समझिएगा। जैसे मान लीजिए हमें area जो है वो गिवन होता है, जैसे area दिया है 2 2 5, हमें साइड निकालनी है, साइड कितनी है, तो हमें इसको कैसे निकालना है, area का फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड। तो यहाँ पर area गिवन है तो area के नीचे लिखेंगे 2 2 5, साइड नहीं दी तो साइड को साइड से मल्टीप्लाई करो तो ये बना एस square. तो एस का जो ये square है ना, जब हम इसको खोलते हैं तो ये इस तरफ आके √225 बन जाएगा, square जो है वो हट जाएगा। तो ये सिंपल √225 बना। ये एस का √225 का मतलब है कि ये जो नंबर है ये किसी का square होगा। तो ये नंबर जो है वो किसका square होगा, ये नंबर 15 का square है। 15 का जो square होता है, जब आप 15 इंटू 15 करोगे तो वो 225 ही आएगा। तो it means कि 15 जो है वो क्या आ गई, हमारी साइड आ गई। ठीक है, तो ये इस टाइप से क्वेश्चन होता है, तो इसको आप ध्यान से समझ लीजिएगा। ओके, अब नेक्स्ट हम चलते हैं rectangle पर।
Rectangle में देखिए फिर से दो कर देते हैं हम, एक लेंथ दी होगी आपको 10 और ब्रेथ दी होगी आपको 5। इससे हमें area भी निकालना है और इसी से हमें पैरामीटर निकालना है। तो rectangle का जो area होता है वो क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, और जो पैरामीटर होता है वो क्या होता है, 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ। अब देखिए <clears throat> simple हमें पुट करना है, area इक्वल्स टू लेंथ दी है 10 और ब्रेथ दी है 5, तो 10 इंटू 5, तो ये आ गया 10 5 ज़ा 50। तो ये हमारे पास area आ गया rectangle का 50। और इसी की तरह अगर हमें पैरामीटर निकालना है तो पैरामीटर का फॉर्मूला 2 इंटू 10 प्लस 5, क्योंकि 10 प्लस 5 लेंथ और ब्रेथ है तो हमने पुट कर दिया। 10 प्लस 5 कितने होंगे, 15 होंगे, 15 इंटू 2, तो सिंपल 15 2 ज़ा 30, क्योंकि 10 प्लस 5 को प्लस करा और उसके बाद 2 से मल्टीप्लाई किया, तो ये हमारे पास पैरामीटर आ गया और ये हमारे पास area आ गया। एक ही लेंथ ब्रेथ लेके मैंने करके दिखाया है आप लोगों को। ओके बच्चों, तो I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब ये उल्टे तरीके से भी आ जाता है जिसमें हमें साइड पूछ लेते हैं, तो वहाँ पर कैसे निकालना है, जैसे आपको एक area दिया होगा 100, लेंथ दी होगी 20 और ब्रेथ निकालनी होगी। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको कैसे करना है, देखिए ध्यान से समझिए। सबसे पहला रूल आपको area लिखना है, area into length into breadth. अब area आपको गिवन है ये रहा, तो आपको यहाँ पर area लिख देना है 100। लेंथ आपको गिवन है 20, तो आपको यहाँ पर 20 लिख देना है। ब्रेथ नहीं गिवन तो ब्रेथ ऐसे ही लिख देंगे। तो अब 100 इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, 20 इंटू बी, मल्टीप्लाई करेंगे तो 20 बी, तो ये 20 बी इधर आकर अपॉन में आ जाएगा अगेन, तो 100 अपॉन में 20 और इसको जब कट करेंगे तो आंसर आ जाएगा 5। तो हमारी ब्रेथ जो है वो कितनी आ गई, 5। तो जो ये है ये हमारी ब्रेथ आई है। ओके, इस तरीके का भी क्वेश्चन आता है। और एक और जो लास्ट जो पैरामीटर के टाइप का क्वेश्चन आता है वो कैसे आता है, हमें पैरामीटर गिवन होगा 500, लेंथ हमें गिवन होगी 50, ब्रेथ निकालनी है, ठीक है, और या फिर इसके अलावा हमसे पूछ लेंगे area निकालना है। तो हमें सबसे पहले area निकालने के लिए <coughs> लेंथ ब्रेथ दोनों चाहिए, तो हमें इसको कैसे करना होगा ध्यान से समझिएगा। देखिए पैरामीटर होता है length into breadth, sorry perimeter होता है 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ। अब यहाँ पर हमें पैरामीटर हमें गिवन है ये रहा, तो हमें यहाँ पर 500 लिखना है। 2 इंटू लेंथ, लेंथ कितनी दी है 50 दी है, ब्रेथ नहीं दी तो ये एज it is ऐसे लिख देंगे। सबसे पहला रूल होता है कि आपको एज it is question को ऐसे ही लिखना है, जो जो फॉर्मूला है आपको उसमें पुट करते जाना है। जैसे हमें यहाँ पर पैरामीटर गिवन था तो हमने पैरामीटर लिखा, 2 का हमने ऐसे 2 लिखा, लेंथ गिवन थी तो हमने लेंथ लिखी और प्लस का प्लस और ब्रेथ का भी ऐसे ही लिख दिया, तो एज it is ऐसे ही लिखना है। ओके, अब आगे सॉल्व करेंगे तो 500 का 500। अब इसको सिंपल फॉर्म बनानी है। पिछले क्वेश्चन में हमने area में किया था कि 50 को बी से मल्टीप्लाई करके 50 बी लिखते थे, लेकिन यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस के साइन में ऐसे आप मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। आपको क्या करना है, 2 इंटू 50 कितना होता है 100, प्लस 2 इंटू b कितना होता है 2b, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो सेम टर्म है ना वो ये है और ये है, तो हम इस टर्म को इसके पास लेके आ जाएंगे। 500 माइनस 100 इक्वल्स टू 2b ऐसे ही रहेगा। अब क्या हो जाएगा, 500 में से 100 गए, 400 इक्वल्स टू 2b। अब मैंने बताया ही हुआ है आप लोगों को कि ये जो 2 है ये इस तरफ आके अपॉन में आ जाता है, तो ये किस तरह से हो जाएगा, 500 अपॉन 400 अपॉन में 2, जब कटिंग कर देंगे तो ये बन जाएगा 200। तो आपकी जो ब्रेथ है वो कितनी आ गई, 200। अब आपकी अगर ब्रेथ आ गई है 200 और लेंथ भी आपको गिवन थी 50, तो आप area तो ईजिली निकाल ही सकते हो। Area का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो 200 इंटू 50 तो कितना आ जाएगा, 2 5 ज़ा 10 और पीछे 3 0, तो आंसर आ जाएगा 10,000 आपका area, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। आपको सिर्फ हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको जो चीज़ गिवन है आपको फॉर्मूले में वही लिखनी है, ठीक है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे हमें area अगर मान लीजिए 40 दिया है, लेंथ हमें मान लीजिए 10 दी है, ब्रेथ हमें निकालनी है, तो आपको क्या चीज़ गिवन है, area गिवन है, यहाँ पर area गिवन है ना, तो आपको area से स्टार्ट करना है क्वेश्चन। Area होता है, अब दो चीज़ें हैं तो मतलब rectangle की बात हो रही है, तो area होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो area के नीचे area पुट कर देंगे, 40 इक्वल्स टू लेंथ दी है 10, ब्रेथ नहीं गिवन तो ब्रेथ एज it is ऐसी लिख देंगे। अब 40 इक्वल्स टू 10b, अब ये 10 इधर आके अपॉन में आ जाएगा, तो ये बन जाएगा 40 अपॉन में 10, तो कट करेंगे जब 10 4 ज़ा 40, तो हमारे पास जो b की वैल्यू है वो कितनी आ गई, 4। ओके, तो इस तरह से करना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही इजी टॉपिक है। अगर आप फार्मूला अच्छे से लर्न कर लेते हो और जो चीज़ गिवन है उसको फार्मूले में पुट करना सीख लेते हो तो बिल्कुल भी मुश्किल टॉपिक नहीं है, बहुत ही आसान है। बस आप लोगों को कुछ जो चीज़ें हैं वो ध्यान रखनी है, जैसे जो मतलब कि square होता है उसकी सारी साइड इक्वल होती हैं, ओके, और rectangle जो होता है उसकी अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। जैसे rectangle की अपोजिट साइड इक्वल है और square की सारी साइड इक्वल होंगी, ठीक है, ये वाली साइड, ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड सारी इक्वल होंगी, और rectangle में ये और ये साइड इक्वल है और ये और ये साइड इक्वल है, तो इसका मतलब अपोजिट साइड इक्वल है। ओके, उसके बाद में square का मैंने बताया कि जब भी अराउंड या फिर जब भी अराउंड शब्द आ जाए और या फिर फेंस शब्द आ जाए तो उसका मतलब होता है कि चारों तरफ, और चारों तरफ में हमेशा हमें perimeter निकालना है। ओके, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, चाहे square की बात की गई हो चाहे rectangle की बात की हो। जैसे आ जाता है कि कोई चीज़ हमने फेंस की या फिर हमने टेपिंग की या फिर हमने अराउंड चक्कर लगाए, ये इन सारी चीज़ों में हम क्या करते हैं, कोई अगर हमारे पास यूँ करके फिगर है तो हम क्या करते हैं, अगर हमें टेपिंग करनी है तो हम उसके चारों तरफ यूँ करके टेपिंग करते हैं। तो इसका मतलब होता है कि चारों तरफ जब कोई चीज़ करी जा रही है तो वो होता है perimeter. ये आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है, ये आपको क्वेश्चन में कोई बताएगा नहीं, तो ये आप लोगों को खुद देखना है कि area की बात हो रही है या perimeter की बात हो रही है। और अगर मान लीजिए एक एग्जाम्पल और आता है कि हमें टाइल्स लगानी है, टाइल्स लगानी है फ्लोर पर, तो टाइल्स फ्लोर पर कब लगती हैं, जैसे ये अगर फ्लोर है तो टाइल्स ऐसे यहाँ पर यूँ लगती हैं, यूँ करके ऐसे टाइल्स लगती हैं ना। तो ये जो है ये हमारे पास चारों तरफ की यूँ करके बात नहीं हो रही है, ये पूरा area कवर हो रहा है, तो इस वाले में area निकलेगा। ओके, तो आपको ऐसे ध्यान रखना है कि area की बात कब हो रही है, perimeter की बात कब हो रही है। आपको क्वेश्चन में वो डायरेक्ट नहीं बोलेंगे कि आपको area निकालना है या perimeter. छोटी क्लासेस में पता होता है कि area निकालो perimeter निकालो, लेकिन बड़ी क्लासेस में नहीं पता लगता है वर्ड स्टेटमेंट जब क्वेश्चन आते हैं तो। ओके बच्चों, तो I hope आप लोगों को ये चीज़ें पता लग गई होंगी। तो कोई डाउट हो, कुछ ना समझ आया हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो थर्ड क्लास से स्टार्ट होकर 10th class तक चलता है। तो कोई भी डाउट हो, कुछ भी कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ पूछिएगा ज़रूर। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन याद से प्रेस कीजिएगा। और इसी वीडियो का जो प्रीवियस पार्ट है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर प्रॉपर्ली मैंने समझाया कि area किसे कहते हैं और perimeter किसे कहते हैं, तो आप ध्यान से उसको देख के समझ सकते हैं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye.